हे गाइस देखो दुनिया की तरफ से चारों तरफ से कभी-कभी मतलब डायरेक्ट वे में खबर आते रहती है। दो टाइप की, देखो जब कोई भी इंसान बात करता है ना तो दो तरीके से बात करता है, एक डायरेक्ट, दूसरा इनडायरेक्ट। डायरेक्ट बात करने में क्या होता है कि भाई हाँ होगा ही होगा, मतलब मैं खुद ही बोल रहा हूँ होगा। इनडायरेक्ट देखो ऐसा हो सकता है जैसे ग्लोबल सिनेरियो चल रहा है, यहाँ प्रॉब्लम वहाँ प्रॉब्लम, तो ऐसा हो सकता है। ये इनडायरेक्ट वे में बात कर रहे हैं। भाई स्टॉक मार्केट में काफ़ी भयंकर गिरावट होने वाली है, इस तरीके से बहुत ज़्यादातर लोग डायरेक्ट बोल रहे हैं। और ये खबर देख के आपको कंफर्म हो जाएगा कि क्या होने वाला है। ग्लोबल मार्केट में कुछ ना कुछ खबर आते ही रहती है, कुछ ना कुछ। अभी देखो नूरियल रुबुनी, नूरियल रूबिनी, ये जो है यूएस की तरफ से इन्होंने कुछ बोला है। यूएस की तरफ से यहाँ पे देखेंगे तो यूएस यहाँ खबर आई है, heading towards stacks stagflationary debt crisis, market में क्रैश 50% यहाँ देख सकते हो, जो कि नूरियल रूबिनी है उनका मानना है यहाँ पर। और वहाँ पर यह भी बोला जा रहा है which may lead to the equity market, मतलब जो क्रैश होगा इक्विटी मार्केट में वो बताया जा रहा है अराउंड 50%। भाई ये पहले ही जो है एक तरीके से वार्निंग दी जा रही है, वार्निंग है यहाँ पर आप देख सकते हो। अगर ऐसी ऐसी वार्निंग दी जाती है, 2008 का जो रिसेशन है अगर वो याद दिलाया जाता है तो पक्का भाई ये एक छोटी छोटी सी खबर लेकर भी स्टॉक मार्केट में काफ़ी तगड़ा गिरावट हो सकता है। क्योंकि ये क्या होता है, कभी-कभी न्यूज़ बेस्ड अफवाहों के दम पे रूमर हो जाते हैं, रूमर फैल जाते हैं, तो इसके वजह से होता है क्या है कि फॉरेन वाले तो बेच ही रहे हैं भाई, उनके पास तो पैसा ज़्यादा बचा है नहीं बेचने के लिए। जो रिटेल निवेशक है ना वो भी बेचना स्टार्ट कर देते हैं। अच्छे अच्छे मजबूत कंपनियों में भी लोअर सर्किट लग जाता है इसके कारण। फिर यूएस की तरफ से जो खबर आ रही है उनकी वजह से जो रिसेशन देखने को मिल रहा है, प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, उनका मानना है कि लगभग जो है स्टॉक मार्केट अनदर 20% और जो है गिरावट दिखा सकता है। मतलब जो भी है मैं आपको बताऊंगा कि 15-20% जो अभी तो देखो कि 15% ऑलरेडी है, तो यहाँ टोटल मैं आपको बोलूँगा देखो आधा से ज़्यादा गिरावट हो चुका है मार्केट में, है कि नहीं है। कभी 15% आपको देखने को मिलता है टोटल, कभी 18% देखने को मिलता है, तो मैं आपको बोलूँगा आधा से ज़्यादा गिरावट हो चुका है। अब बाजार यहाँ से कभी भी बाउंस बैक ले सकता है। इसी मंथ में जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो 75 बेसिस पॉइंट जो है अमेरिका की तरफ से इन्फ्लेशन बढ़ने वाला, इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा। फिर मैं आपको बता दूं एक महीने के बाजू में ऐसे ऐसे जो है वहाँ पर फिर 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाया जाएगा, 50 बेसिस पॉइंट। फिर उसके नेक्स्ट मंथ में 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाया जाएगा, फिर उसके नेक्स्ट मंथ में 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाया जाएगा। तो चार बार इन्फ्लेशन अभी और बढ़ाया जाएगा, चार बार, मोर देन 4 टाइम्स। लेकिन ये जो चार्ट है मैं आपको बताऊंगा यही हाई है 75, अगर देख ले देख लोगे यहाँ पर तो ये दोनों मंथ का मिलाने के बाद ये होगा 75। अब देख लो तो ये क्या है कि ये इनका जो चार्ट है ना पूरी तरीके से अभी हाई पे है, पूरी तरीके से। फेसबुक का तो धज्जियां उड़ चुका है यहाँ पर, इतना अच्छा और इतना दमदार कंपनी यहाँ पिछले एक साल में देख सकते हो 54% का ऑलरेडी गिरावट दिखा रख दिखा रखा है। आप अब एक बात बताइए, देखिए अगर मान लेते हैं एक तरीके से और काफ़ी अच्छी गिरावट होता है तो भाई 50% से तो ज़्यादा ये खुद गिरा हुआ है।
जो वर्ल्ड की बड़े बड़े कंपनी है, अगर ये और ज़्यादा गिरता है तब तो भाई गया। फेसबुक ने खुद ही वार्निंग दे रखा है कि भाई अब हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे अगर इससे आगे कुछ होता है तो। जितना भी पैसा पिछले पाँच साल में कमाया था कंपनी ने, वो सारा पैसा जो है मैं आपको बता दूंगा कि छः महीने में या साल भर में गवा दिया कंपनी ने, छः महीने में और साल भर में गवा दिया। तो बहुत ऑलरेडी गिरावट हो चुका है। अब मुझे नहीं लगता कि कुछ बहुत भयंकर गिरावट देखने को मिलेगा। हाँ, ये जो दो बार इन्फ्लेशन बढ़ेगा ना, 75 बेसिस पॉइंट और 50 बेसिस पॉइंट, ये यहाँ से मैं आपको बता दूं इनका चार्ट जो है फिर नीचे आना स्टार्ट कर देगा। इसका चार्ट जो है फिर इस तरीके से नीचे आना स्टार्ट कर देगा। अगर आप चार्ट बनाते हो इस कदर, अगर आप एक चार्ट बनाते हो जो मैं आपको बता दूँ, देखो आपके सामने चार्ट बनाता हूँ, ये है। अब होता क्या है कि भाई अभी देखो 75 बेसिस पॉइंट यहाँ पर है, 75 बेसिस पॉइंट जो है यहाँ पर बढ़ाए रहे हैं, तो ये हाई है इसका, ये क्या है, टॉप है, ये टॉप है। उसके बाद ये कितना बढ़ाएंगे, 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाएंगे। तो मान लेते हैं ये 50 बेसिस पॉइंट यहाँ पर बढ़ाते हैं, तो ये अब यहाँ पर चार्ट गिरना स्टार्ट कर दिया। अब फिर मान लेते हैं यहाँ पर आ, क्या बोलते हैं कि मान लेते हैं आप 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाएंगे, 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाएंगे, तो अब ये जो चार्ट है ना, पहले यहाँ से देखो रेज होगा, क्योंकि भाई 75 तक पहुँचना है तो ये चार्ट यहाँ से यहाँ जाएगा। अब फिर उसके बाद अमाउंट कितना हो रहा है, 50 हो रहा है, 25 हो रहा है, तो उसके बाद चार्ट फिर नीचे आएगा। मतलब ये जो है पिक पे पहुँचा हुआ है बाजार, पूरी तरीके से पिक पे पहुँचा हुआ है। इसी को बोलते हैं भाई यहाँ से आप जो है वो क्या लेगा, थोड़ा थोड़ा डिक्लाइन लेना स्टार्ट कर देगा, थोड़ा थोड़ा रिसेशन, मतलब ये जो इन्फ्लेशन है वो कंट्रोल में आना स्टार्ट होगा। टेस्ला की बात कर लेते हैं, एलन मस्क जिनके पास लगभग 20-22 लाख करोड़ रुपए है, कितना, 20 से 20, मतलब बहुत बड़ा अमाउंट होता है। देखो अभी मैं आपको बता दूं, अरे हमारी जो रिलायंस कंपनी है भारत की वो कितना है, तो 19 लाख करोड़, 20 लाख करोड़, तो भाई वो 20 लाख करोड़ का है। लेकिन उनके पास खुद का जो नेटवर्थ है, उनका जो पैसा बताया जा रहा है, सोच लो इतना बड़ा, उतना ज़्यादा पैसा भाई इंडिया में किसी के पास नहीं है, सोच लो। तो इतने बड़े जो इंसान है, इनका कंपनी का तो खुद का शेयर अगर आप देखोगे पिछले छः महीने से या फिर पिछले एक साल से, तो ये ऑलरेडी मतलब काफ़ी अच्छे भाव से गिर चुका है। देख लो 43% गिरा हुआ है। इन्होंने भी देखोगे जितने पाँच साल में इन्होंने पैसा कमाया था, पाँच साल में इन्होंने कमाया था पंद्रह सौ परसेंट, और अभी देखोगे कितना है तो लगभग एक हज़ार है, मतलब पाँच सौ परसेंट का इनको भी घाटा हुआ है। तो ये मैं क्यों दिखा रहा हूँ, ये अमेरिका की बड़ी बड़ी कंपनी है, जो बहुत बड़ी बड़ी कंपनी होती है ना, मतलब वर्ल्ड की बड़ी बड़ी कंपनी है, वो सारे फिफ्टी परसेंट स्टॉक गिर चुके हैं सारे। अमेजोन की भी धज्जियाँ उड़ चुकी है, अच्छे अच्छे स्टॉक पिटे हुए हैं यहाँ पर। तो यही मैं आपको बताऊँगा, ये टॉप है और ये वो टाइम है। वन मोर टाइम मुझे लगता है कि यही वो टाइम है और यही वो चीज़ है जो वॉरेन बफेट हमें बार बार बताना चाहते हैं। देख लो, same, be fearful when other are greedy. And यहाँ पर जब बहुत सारे लोग लालच दिखा रहे हैं कि स्टॉक Market में सब कुछ खरीद लो, ये भी भागेगा वो भी भागेगा, तो आपको डरना चाहिए वहाँ पर, है कि नहीं है। लेकिन जब सब लोग बेच रहे हैं, यहाँ पर ग्रीडी, यहाँ पर बताया जा रहा only when other are fearful.
जब सब लोग डर रहे हो। अभी देखो पूरी दुनिया डर रही है, पूरी दुनिया डर रही है। रशिया का Market भी आप देखो आज के डेट में आठ नौ परसेंट गिरा हुआ आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो पूरी दुनिया डरी हुई है भाई। क्रूड ऑयल की वजह से हर जगह हंगामा फैला हुआ है। चाइना और इंडिया काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट उठा रहा है, लेकिन भाई अब यूएस को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, और भी ब्रिटेन वगैरह होंगे या बहुत सारे और भी हैं, उनको काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हो रहा है क्योंकि सैंक्शन लगाया गया है ना, इस वजह से। तो ये वो टाइम है जहाँ पर सब डर रहे हैं, कौन नहीं डर रहा है। चाइना में लॉकडाउन, चाइना के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अमेरिका ने सैंक्शन लगा रखा है, वो प्रॉब्लम है। वार हुआ है, वो प्रॉब्लम है। क्रूड ऑयल का देखो भाई कहाँ से कहाँ भाव पहु-, पहुँच रहा है, वो प्रॉब्लम है। और मतलब हर जगह से, हर जगह से मैं आपको बोलूँगा कि मतलब फियरफुल जैसे खबर आ रही है, है कि नहीं है, डरावनी खबर आ रही है, बाजार गिरेगा, ये होगा वो होगा। तो यही वो टाइम है जहाँ पर आपको हिम्मत दिखाना है और एक कदम आगे बढ़ना है। फिर देखिएगा दो तीन साल के बाद Market जो हाई पे पहुँचेगा ना, सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको ही होगा। और वॉरेन बफेट ने यह भी बताया है, I will tell you how to become rich. देख सकते हैं, I will tell you how to become rich. अब ये आपको बताएंगे कि आपको कैसे अमीर बनना है, सेम फार्मूला आपको अप्लाई करना है। ये जो मैंने अभी आपको बताया ना, देख सकते हो कैसे आपको अमीर बनना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको बताएंगे। Close the door, be fearful when other are greedy, be greedy when other are fearful. अब मैं ये नहीं बता रहा हूँ, देखो मैं हर बार आपको बोलता हूँ कि दुनिया में सभी लोग अच्छे काम ही करते हैं, कोई गलत नहीं करता, लेकिन सभी लोग करोड़पति नहीं बन सकते। करोड़पति केवल कुछ लोग, चुनिंदे लोग ही बन सकते हैं जो दुनिया से मतलब सारा वास्ता तोड़ देते हैं, सारा मतलब सब कुछ तोड़ने के बाद वो कुछ अलग काम करते हैं, कुछ अलग कर दिखाते हैं, उनका जुनून कुछ अलग होता है और वही लोग सक्सेस होते हैं। तो ये वो टाइम है, ये वो Market है जहाँ पर आपको कुछ अलग करके दिखाना पड़ेगा। धमकी तो हर जगह से आएगी, बाजार गिरेगा, ये खत्म हो जाएगा, वो खत्म हो जाएगा, लेकिन याद रखिएगा कुछ नहीं खत्म होने वाला। आने वाले पाँच सालों में सारी चीज़ें आपको जो है एकदम हाई पे खड़ी हो जाएगी, हाई पे। और फिर आप याद करोगे भाई आज से पाँच साल पहले सब लोग बोलते थे ये हो गया वो हो जाएगा, लेकिन आज देखो सभी मतलब पाँच छः गुना ऊपर ही है। एक चीज़ याद रखिए, सभी लोग बोल रहे हैं बाज़ार गिरेगा गिरेगा, ठीक है मान लेते हैं बाज़ार गिरेगा, लेकिन और वो लोग ये भी बोल रहे हैं कि ट्वेंटी परसेंट और बाज़ार गिर सकता है। कुछ लोगों का मानना है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट बाज़ार और गिर सकता है, कुछ लोगों का मानना है कि फिफ्टी परसेंट बाज़ार गिर सकता है। मैं आपको बोलूँगा भाई आप हंड्रेड परसेंट भी बोल दो ना, मुझे कोई तकलीफ़ की बात नहीं है, आपको जितना मन में है बोल दो, ठीक है, लेकिन आप वो पॉइंट बता दो कि बाज़ार का बॉटम कहाँ बन जाएगा। अभी देखो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अब सौ रुपये के चीज़ है, अब मैंने बोल दिया भाई इसमें से माइनस कर दो ट्वेंटी परसेंट, क्योंकि ये ट्वेंटी परसेंट गिर सकता है। अब इसका ट्वेंटी परसेंट हटा देंगे तो कितना बचेगा भाई, एटी बचेगा ना। तो बोल दो ना सीधा सीधा कि बाजार एटी पर वापस, वो एटी पर आएगा और यहाँ से बाउंस बैक मारेगा, नहीं तो केवल यहाँ से गिरेगा। तो भाई मैं आपको बोला दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है जो आपको एग्जैक्ट बता दे कि बाजार यहाँ तक गिरेगा और यहाँ से बाउंस बैक लेगा।
तो ये सारी खबर जो आ रही है ना, सब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ सब गलत है, मैं ये भी नहीं बोलना चाहता हूँ कि सब सही है। ये समझो, लॉजिक समझो। कुछ लोगों का मानना है ना कि भाई, कुछ लोगों का मानना है ना कि थर्टी परसेंट गिर जाएगा तो सेवेंटी मान लो यहाँ पर। क्यों नहीं बोलते भाई अगर बाजार यहाँ से गिर जाएगा और ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट कैलकुलेट करके बता दो कि हाँ फोर्टीन थाउजेंड पे आ जाएगा Market या फिर थर्टीन थाउजेंड पे आ जाएगा, बता दो पूरी तरीके से। नहीं बताएंगे वो, क्योंकि उन, उनको भी पता है हवे में बात करना बात अलग होती है और एग्जैक्ट चीज़ों को बता देना जो आज तक स्टॉक Market में किसी ने भी नहीं किया है यहाँ पर। मैं तो आपको इतना ही बोलूँगा, चाहे जो भी हो जाए इंसान ज़िंदा ही रहेगा और जब तक इंसान रहेगा तब तक दुनिया चलेगी और तब तक जो अच्छी अच्छी कंपनी है, अच्छे अच्छे कंपनियों में आप अपना पैसा लगाएं और लंबे समय के लिए रहने दें, लंबे समय के लिए रहने दें, कम से कम तो पाँच साल के लिए रहने दें और अच्छे अच्छे स्टॉक्स में पैसा लगाएं, अच्छे अच्छे स्टॉक में पैसा लगाएं, कभी नुकसान नहीं होगा आपको, कभी भी नहीं। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।